नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं घड़ी से संबंधित वाले प्रश्नों का पार्ट टू। दोस्तों पार्ट वन में पहले ही अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने आपको बताया था कि घड़ी से कितने टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं और उन टाइपों के अंदर भी कौन-कौन से टाइप होते हैं। दोस्तों पहले वीडियो में मैंने बताया था कि घड़ी से बनने वाले प्रश्न तीन टाइप के होते हैं। पहला होता है प्रतिबिंब पर आधारित प्रश्न, दूसरा कोण पर आधारित प्रश्न और तीसरा टाइप होता है समय पर आधारित प्रश्न। दोस्तों मैंने पहले वीडियो में डिस्कस किया था किसको, प्रतिबिंब पर आधारित बनने वाले प्रश्न। प्रतिबिंब पर आधारित बनने वाले प्रश्नों को मैंने पहले वीडियो में डिस्कस किया था, ठीक है, जिसमें मैंने उसमें बताया था कि प्रतिबिंब भी दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से, जल प्रतिबिंब और दर्पण प्रतिबिंब, ठीक है। यह दोनों का मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से इनका दोनों का कंसेप्ट क्लियर किया था और शानदार और जबरदस्त मैंने इसकी ट्रिक भी बताएंगे, जिसमें आप उसके क्वेश्चन तीन से चार सेकंड या दो से तीन सेकंड में आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कोण पर आधारित बनने वाले प्रश्न। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं कोण आखिर परीक्षा में पूछे कैसे जाते हैं वह कोण वाले प्रश्न। तो देख लेते हैं प्रश्न। सबसे पहले यहाँ पर अपन प्रश्न ही लिख लेते हैं, ठीक है। प्रश्न क्या है, यदि समय दो बज के तीस मिनट है, ठीक है, यदि समय दो बज के तीस मिनट है तो मिनट और घंटे वाली जो सुइयां रहती हैं, यहाँ पर कांटे सुइयां लिख लेते हैं, कांटे के बीच के बीच बनने वाला कोण क्या होगा, ठीक है, कोण क्या होगा। सॉल्व क्वेश्चन इस टाइप से आते हैं। मेन बात क्या होती है, समय दिया रहता है, या इसमें समय दिया है कितना, दो बज के तीस मिनट, और पूछ लेते हैं मिनट और घंटे की सुइयों के बीच बनने वाला कोण क्या होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, यह घड़ी बना लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर अपन घड़ी बनाएंगे, एक बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह।
इसके बाद अपन इसमें टाइम कर लेते हैं, कितना, दो बज के तीस मिनट, यानी कि जो मिनट का सुई रहेगी वो कितने पे, छः पर रहेगी, और जो यहाँ घंटे वाली सुई वह तीन और दो के बीच में रहेगी। मैं आपको अलग अलग यहाँ लिख दे रहा हूँ। यह जो सुई है यह घंटे की सुई है और यह मिनट वाली सुई है, ठीक है दोस्तों। इनके बनने वाला कोण यानी कि यह छोटा कोण ही पूछा जाता है, यह कोण कितना होगा। जो बड़ा कोण होता है ये नहीं पूछा जाता, छोटा कोण ही पूछा जाता है कि यह कोण क्या होगा। तो किस कौन सा कोण पूछ रहे हैं, ये छोटा वाला कोण पूछ रहे हैं, ये आपको मान के चलना है, यानी कि कंफर्म होता है कि यही छोटा वाला कोण ही पूछा जाता है। यदि आपसे यह बड़ा वाला कोण पूछा जाएगा तो वह बड़ा कोण लिख के देगा, यदि नहीं लिखा लिखा तो आपको छोटा कोण ही बताना है हमेशा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, पहले इसका कंसेप्ट क्लियर कर दे रहा हूं, उसके बाद मैं आपको एक ट्रिक दूंगा जो कि आपको आसानी से कोई भी प्रश्न आएंगे कोण से संबंधित वह सभी सॉल्व हो जाएंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले अपन को जानना है कि मिनट जो है वह एक मिनट में कितने डिग्री का कोण बनाती है, एक घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाती है, और घंटे की जो सुई है वह एक घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाती है और एक मिनट में कितने डिग्री का कोण बनाती है। तो चलिए जानते हैं, इनको भी डिटेल से बात करते हैं, ठीक है दोस्तों। कोण बनते किस टाइप से, पहले मैं आपको ये बता दे रहा हूँ। कोई भी एक, जैसे यहाँ पर घड़ी है बारह बजे, ठीक है दोस्तों, यदि घड़ी में बारह बजे रहे हो टोटल, यानी कि फिक्स बारह बजते हैं, तो दोनों सुइयां एक साथ रहती है, यानी कि एक के ऊपर एक रहती है। तो दोस्तों आप देख लेते हैं, यदि जो मिनट का कांटा रहता है वह एक मिनट एक पूरा राउंड करने में कितना समय लेता है, एक घंटे का समय लेता है। कितना, एक घंटे का समय लेता है, यानी कि कितने, साठ मिनट का समय लेता है। कितना, साठ मिनट का समय लेता है, ठीक है, एक राउंड पूरे करने के लिए। तो यह एक राउंड पूरा हो जाता है तो इसमें कौन कितना कोण बनता है दोस्तों, आपको पता है जो एंगल होता है बाई टोटल तीन सौ साठ होता है, यानी कि एक मिनट वाली सुई जो रहती है वह एक मिनट में, यानी कि साठ मिनट साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाती है, साठ तीन सौ साठ डिग्री का एंगल बनाती है। तो एक मिनट में कितना बनाएंगे, इसको निकालने के लिए आप यहाँ लिख लेते हैं मिनट की सुई है, ठीक है, याद रखिएगा मिनट की सुई।
एक मिनट का निकालने के लिए आपको यह 360 में कितने 60 से आप इसको डिवाइड करेंगे तो यह आप आएंगे कितना आ जाएगा, 6 डिग्री आ जाएगा। यानी कि जो मिनट की सुई रहती है वह एक मिनट में कितना 6 डिग्री करेगी, यानी 6 डिग्री मतलब एक मिनट में निकाल ली नि, चलती है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं अपन घंटे वाली सुई की। तो दोस्तों यह तो हो गई किसकी, मिनट की सुई, आप इसको याद रखिएगा। एक कंसेप्ट तो अपना पहला नंबर कौन सा ए वाला हो गया कि कौन कौन सा पूछा जाता है, दूसरा हो गया कि यह टाइम कितना है, सॉरी मिनट वाली सुई कितना को एंगल बनाती है तो 6 डिग्री का बनाती है। एक मिनट, मिनट वाली सुई एक मिनट में 6 डिग्री का एंगल बनाती है और एक घंटे में कितने डिग्री का बनाती है, 360 डिग्री का। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं अपन घंटे की, यहाँ पर लिख लेते हैं। ठीक है, घंटे वाली सुई, घंटे वाली सुई बराबर। ठीक है, अब घंटे वाली सुई भी इस एक चक्कर लगाने में कितना समय लेती है, कितना समय लेती है तो दोस्तों यह 12 घंटे का समय लेती है। एक चक्कर लगाने में कितने, 12 घंटे का समय लेती है, 12 घंटे का समय लेती है। यानी कि 12 घंटे में घंटे वाली सुई जो है वह 12 घंटे में 360 डिग्री चलती है। ठीक है, 360 डिग्री का कोण बनाती है। तो दोस्तों यह कैसे सोल्व करेंगे, 360 का बनाती है तो 360 डिवाइडेड 12 करेंगे आपको एक घंटे का निकालने के लिए। ठीक है, एक घंटा बराबर हो जाएगा 360 डिवाइडेड 12। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो 12 से 360 को डिवाइड करेंगे तो आप पाएंगे यह दोस्तों 30 डिग्री हो जाएगा। कितना, 30 डिग्री आएगा। यानी कि एक घंटे में घंटे वाली सुई कितनी, 30 डिग्री का कोण बनाती है, 30 डिग्री का कोण बनाती है। ठीक है, एक आपको पॉइंट करने वाला, एक पॉइंट ए रहा नोट करने वाला। इसके बाद यदि एक घंटे में 30 डिग्री का बनाती है तो एक मिनट में कितने डिग्री का बनाएगी, तो दोस्तों इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, एक घंटे को आप 60 मिनट भी लिख सकते हैं। ठीक है, कितना लिख सकते हैं, 60 मिनट, 60 मिनट लिख सकते हैं। यानी कि एक घंटे हावर्स बराबर होता है 60 मिनट। तो दोस्तों 60 मिनट में कितनी चलती है, 60 मिनट में चलती है 30 डिग्री। तो एक मिनट में चलाने के लिए आप इसको 60 से डिवाइड कर देंगे तो एक मिनट बराबर आ जाएगा। तो एक मिनट बराबर आएगा वन अप अपॉन टू, यानी कि एक बटे दो डिग्री का कोण आ जाएगा। तो आपका तीसरा पॉइंट नोट करने के लिए ये रहा। चार पॉइंट हो गया। पहला पॉइंट तो मैंने बताया था कि छोटा कोण पूछा जाता है। दूसरा पॉइंट है एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनता है। दूसरा पॉइंट एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनता है। और चौथा है एक मिनट में एक बटे दो का कोण बनता है। एक घंटे में बनता है तीस डिग्री का, तो एक मिनट में बनेगा वन बटे यानी कि वन अपॉइंट टू डिग्री। ठीक है, अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, मैं आपको इसको सॉल्व करके बता, आप यदि आप चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट भी मोबाइल में ले सकते हैं। ठीक है, ले लिया हुआ स्क्रीनशॉट ले ली, आप ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लिया। ठीक है, इसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। मैं पॉइंट बाय पॉइंट आपको बत लिख दे रहा हूँ एक बार फिर से। मैं तो यह कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए इतना सारा लिखता हूँ, ले यहाँ पर लिख दे रहा हूँ कितना, एक पहला कंसेप्ट रहता है हमेशा छोटा कोण ही पूछा जाता है, नहीं बताया जाता है। ठीक है, बताया बताया जाता है जब तक कि वह बड़े का जिक्र ना करे या बड़े बड़ा लिख के ना दे। इसके बाद दूसरा पॉइंट होता है मिनट की सुई, मिनट की सुई एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनाती है। ठीक है, छः डिग्री का कोण बनाती है। और दूसरा नोट करने के लिए क्या है, घंटे वाली सुई, घंटे वाली सुई एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाती है। ठीक है, तीस डिग्री का कोण बनाती है। और चौथा पॉइंट कौन सा है, घंटे वाली सुई, घंटे वाली सुई एक मिनट में वन बाय टू का कोण बनाती है। ठीक है, यह चार पॉइंट आपको इसमें समझने योग्य है, यानी कि जो मैंने आपको इतने दो तीन मिनट आपको लिए कंप्लीट बताए हुए हैं, बाय ओनली मसाला आपका यही है। आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप अपनी नोटबुक में भी उतार सकते हैं ताकि आप उससे बच सकें। ठीक है, इसके बाद अपन इसको सॉल्व करते हैं, ये आखिर सॉल्व कैसे होता है। ठीक है, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ।
ठीक है, इसको सॉल्व करने के लिए कितना ढाई बज रहा है, तो दोस्तों यह आप सबसे पहले देख लेते हैं। कोई भी आप निकालने के लिए बारह को पॉइंटेड करें, यानी कि बारह पर आप डायरेक्ट जाएंगे, ठीक है, यहाँ से दोस्तों जब दोनों कांटे यहाँ बारह बजेंगे तो दोनों कांटे एक के ऊपर एक आएगा, यानी कि जीरो डिग्री का एंगल बनेगा। तो इसके बाद यह ढाई बज रहा है, दो बज के तीस मिनट हो रहा है दोस्तों, यह धीरे धीरे कितना छः पर आएगी, यानी कि यह आधा राउंड कंप्लीट कर लेगी। तो मिनट की सुई जो है, मिनट की सुई है, यह कितनी चल ले चल जाएगी, एक सौ अस्सी डिग्री, यानी कि संपूर्ण जो पूरा घेरा होता है इसका चक्कर होता है वह तीन सौ साठ डिग्री का होता है, तो आधा घेरा होगा एक सौ अस्सी डिग्री का, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, घंटे वाली सुई भी कहाँ पर आ जाएगी चल के, यह धीरे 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 चलेगी तो यह आ जाएगी दो और तीन के बीच में, यानी कि यह भी एक घंटे चली, बारह से एक एक घंटे, एक से दो दो घंटे, और दो से तीन और दो के बीच में तो यह आध घंटे, यानी कि यह ढाई घंटे चली। तो ढाई घंटे में कितना होगा, तो एक घंटे में यदि तीस मिनट तीस डिग्री का एंगल बनाती है तो तीस इंटू आप इसको ढाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा, यानी कि यह कितनी चल जाएगी, ढाई घंटे में चलेगी पचहत्तर डिग्री, ठीक है, ढाई घंटे में चल जाएगी पचहत्तर डिग्री, पचहत्तर डिग्री इसमें चल जाएगी। तो आप इसको पचहत्तर जैसे ही चलेगी तो आप इसको फिर क्या करना है, इसमें से माइनस कर, यानी कि एक सौ अस्सी में से आप एक सौ पचहत्तर चलें, क्योंकि आपको निकालना कौन सा है, ए वाला निकालना है, क्योंकि जो यहाँ से यहाँ तो कुछ बनेगा नहीं, क्योंकि ये दोनों कांटे यहाँ पर आ गए तो ये बड़ा वाला तो पूछा नहीं जाता, ये छोटा पूछा जाता है। तो यह जो यहाँ से यहाँ तक था तो यह तो कंप्लीट, यानी कि घंटे वाली सुई ने कवर कर लिया, तो अब बचा ओनली छोटा वाला। तो पचहत्तर जैसे ही आप इसमें से माइनस करेंगे तो यह पाएंगे आप एक सौ पाँच डिग्री, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर है, यदि समय दो बज के तीस मिनट है तो मिनट और घंटे वाली सुई के बीच बनने वाला कोण क्या होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा कितना, एक सौ पाँच डिग्री आ जाएगा, एक सौ पाँच डिग्री आ जाएगा, ठीक है। अब इतनी सारी मैंने रामलीला बताई, आप सोच रहे हो ट्रिक नहीं बता रहा है, ट्रिक नहीं बता रहा है, ट्रिक क्यों नहीं बताया। दोस्तों आप इसके बाद मैं कंसेप्ट क्लियर करना चाहता था, इसके बाद मैं आपके लिए ट्रिक बता रहा हूं, ताकि आप यदि ट्रिक में यदि ट्रिक भूल भी जाते हैं तो कंसेप्ट आपका यदि क्लियर रहता है तो उसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूं, तो आप देखिएगा आप कितने जल्दी इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसकी ट्रिक है जो यहाँ पर यहाँ है थीटा बराबर तीस एच, ठीक है, माइनस इलेवन अपॉइंट टू यहाँ पर मिनट रहेंगे, ठीक है। यह ट्रिक आपको याद करनी है, ठीक है, यह ट्रिक आपको याद करनी है। दो चार या दस क्वेश्चन आप इसको सॉल्व करोगे तो यह ट्रिक आपको आसानी से याद हो जाएगी और इसमें बहुत ही क्वेश्चन सॉल्व जल्दी हो जाए। जैसे कि हमने आप पहले यही किया था, तो इसको सबसे पहले इसी को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। कितना था, दो बज के तीस मिनट। दोस्तों यह यहाँ से तीस घंटा कितना दिया है, दो बज के तीस मिनट। तो दो बज यहाँ पर इसको इंटू करेंगे, देखो इंटू है यहाँ पर, तो यह दो इंटू कर देंगे। इसके बाद माइनस लगा है तो माइनस, और यह कितने मिनट दिया माइनस के बाद इलेवन अपॉइंट टू, इसके बाद तीस मिनट दिया तो इसको इंटू कर देंगे तीस से, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो दो से तीस को काटेंगे तो दोस्तों बच जाएगा कितना आ जाएगा, पंद्रह आएगा। जैसे ही पंद्रह आएगा और इसको आप इंटू करेंगे तो यह साठ हो जाएगा। तो आप यहाँ पर साठ माइनस इसको गुणा करेंगे पंद्रह इंटू ग्यारह, ठीक है, पंद्रह गुणा ग्यारह यानी कि पंद्रह को आप ग्यारह से गुणा करेंगे तो आप पाएंगे कितना, एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ आएगा। यदि तो आपको माइनस करना है, बड़ी वैल्यू को छोटी वैल्यू से माइनस करना है, इसका हमेशा नेगेटिव नहीं आएगा क्योंकि इसको आप सॉल्व करेंगे तो नेगेटिव नहीं आना चाहिए। आप इस टाइप से सॉल्व, क्योंकि बड़े में यदि आप यहाँ पर बड़ी संख्या होगी तो यहाँ छोटी होगी, यहाँ छोटी होगी तो यहाँ बड़ी होगी, तो आपको जो बड़ी संख्या रहती है उसमें से छोटी संख्या को माइनस करना होता है। इसको माइनस करेंगे तो आप पाएंगे एक सौ पाँच डिग्री आ जाएगा, ठीक है। इसको आप दो से तीन सेकंड में आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मैंने इसको कितना टाइम लगा सॉल्व करने में, बहुत ज़्यादा, और आपको ट्रिक के माध्यम से दो से तीन सेकंड में आप करके देखोगे तो आसानी से इसको सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद एक कंसेप्ट और है, इसके मैं वो भी बता दे रहा हूँ। जैसे कि यदि एक सौ अस्सी से ऊपर आता है, मैं चलो बता दे रहा हूँ उसको सॉल्व करके। जैसे क्वेश्चन है कि कितना, चार बज के, यहाँ पर लिखते हैं चार बज के पचास मिनट है, तो मिनट और घंटे की सुई के बीच का अंतर क्या हो, कोण क्या होगा, थोड़ी अंदर नहीं कोण का जानना है। तो कोण निकालने के लिए तीस, ये इसको चार से इंटू करेंगे, माइनस ग्यारह अपॉइंट टू इंटू पचास, ठीक है। तो आप इसको फिर से सॉल्व करेंगे, दो से काटेंगे तो दोस्तों पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस से आप इसको इंटू करेंगे ग्यारह को, तो पच्चीस से कम कितना आ जाएगा, पच्चीस साथ में आ जाएंगे दो और पच्चीस एकम पच्चीस और दो सत्ताईस, यानी कि दो सौ पचहत्तर, और इसको गुणा करेंगे तो एक सौ बीस आएगा, ठीक है। अब इसको जैसे ही इस माइनस करोगे तो कितना आएगा, एक सौ पैंतालीस, सॉरी एक सौ पैंसठ आ जाएगा, बराबर एक सौ पैंसठ डिग्री, एक सौ पैंसठ डिग्री आएगा। हम इसको आसानी से, कोई भी प्रश्न आएगा इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। किसको आसानी से सॉल्व, सॉरी दोस्तों यहाँ पर एक सौ पैंसठ नहीं एक सौ पचपन आएगा। कितना, एक सौ पचपन आएगा, एक सौ पैंसठ नहीं आएगा। अब इसको दोनों को ऐड करेंगे तो दो सौ पचहत्तर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आएगा एक सौ पचपन। इसके बाद देख लेते हैं और दूसरा क्वेश्चन, जो मैं कंसेप्ट आपको बताना चाह रहा हूँ वो भी आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि समय दिया है एक बज के पचास मिनट, एक बज के पचास मिनट दिया है, ठीक है, और मिनट, मिनट, ठीक है, मिनट और घंटे के बीच का कोण क्या होगा, सुइयों के बीच का कोण क्या होगा। आप इस फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा तीस गुणा में एक माइनस ग्यारह अपॉइंट टू और इन टू में आ जाएगा पचास, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे, दो से पचास काटेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। इसके बाद पच्चीस को आप इसमें कितने ग्यारह में ग्यारह से गुणा करेंगे तो आएगा दो सौ पचहत्तर। दो सौ पचहत्तर आप इसमें एक से तीस में गुणा करेंगे तो तीस ही आएगा, ठीक है। इसको आप माइनस जैसे ही करेंगे तो यह आंसर कितना आएगा, दो सौ पैंतालीस, ठीक है, दो सौ पैंतालीस आ गया, यानी कि यह एक सौ अस्सी से बड़ा है। मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा था, कितना एक सौ अस्सी से बड़ा है। तो करना क्या होगा, यदि दो सौ या एक सौ अस्सी से बड़ा मान आ जाता है तो उसको आपको तीन सौ साठ से माइनस करना है। किससे, तीन सौ साठ से माइनस करना है। यदि आप जैसे ही इसको तीन सौ साठ से माइनस करेंगे तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा, यानी कि एक सौ पंद्रह डिग्री आएगा। एक बज के पचास मिनट में मिनट और घंटे की सुइयों के बीच का कोण एक सौ पंद्रह डिग्री आएगा, क्योंकि हमेशा छोटा कोण ही पूछा जाता है, ये बड़ा कोण आ गया, आ जाता है कभी-कभी, लेकिन उसको तीन सौ साठ से जैसे ही आप माइनस करेंगे तो छोटा कोण आ जाएगा। आपको केवल और केवल यही याद रखना है। यह ट्रिक दोस्तों बहुत ही शानदार है, आप इसको एक दिन ही ज़्यादा नहीं दस पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपके माइंड में बैठ जाएगी, और एक बार यदि अपनी आपके माइंड में बैठ गई तो आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलोगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो या प्रयास बहुत अच्छा लगा हो। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर जरूर करें। यदि इसमें कुछ गलती या फिर कोई त्रुटि हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे।